पीएम किसान योजना पर बड़ा अपडेट आगई 18 वी किस्त की तारीक खातों में इस दिन आएंगे 2000 रुपे पीएम किसान समान निदी योजना को लेकर बड़ा अपडेट आया है वज़ा ये है कि 17 वी किस्त आने के बाद अब तीन महीने से ज़्यादा का वक्त बीच चुका है पीएम मोदी ने 18 वी किस्त के 2000 रुपे लाभारती किसानों के खातों में डाले थे जिसके बाद अब 18 वी किस्त के इंतजार किसानों को बेसबरी से है क्योंकि एक तो अक्टूबर का महीना शुरू होने वाला है दूसरा ये की चर्चा इस बात पर तेज है कि पीएम किसान सम्मान निधी योजना की 18 वी किस्त के 2000 रुपे अक्टूबर के महीने में आ सकते हैं इसी से जुड़ी एक बड़ी खबर आज सामने आई है ये खबर किसानों के लिए खुश खबरी लेकर आई है जिसको लेकर ये कहा जा रहा है कि पीएम किसान सम्मान निधी योजना की 18 वी किस्त के 2000 रुपे किस तारीख को किसानों के खातों में आएंगे PM किसान समान निधी योजना की 18 किस्त की तारिख को जाने के लिए आपको PM किसान की सरकारी वेबसाइट पर जाना होगा वहीं एक तारिख लिखी हुई है जिसमें ये साब दिख रहा है कि किस दिन किसानों के खातों में 18 किस्त के 2000 रुपय आएंगे यहां तक का वीडियो देखते हुए है आप जरूर PM किसान समान निधी की सरकारी वेबसाइट को अब तक ओपन कर चुके होंगे क्योंकि इस साब तोर पर इसकी तारिख को लिख दिया गया है PM किसान की वेबसाइट पर लाल कलर से साब तोर पर यह लिखा गया है कि परधान मंतरी 5 अक्टूबर 2024 को PM किसान योजना की 18 किस्त को जारी करेंगे यह तारिख आप वेबसाइट खुलते ही पहले स्क्रीन पर देख सकते हैं हर बार की तरह 5 अक्टूबर को देश के तक्रीबन 10 करोड लाभारती किसानों के खातों में DBT के जरिये 2000 रुपे एक क्लिक में PM मोधी ट्रांसफर कर देंगे लेकिन यहां एक पेश भी फस सकता है यह पेश उन किसानों को लेकर फस सकता है जिन्होंने इस योजना का लाभ उठाने के लिए अपना EKYC नहीं कराया है क्योंकि PM किसान योजना की 18 वी किस्त के पात्र उन्हीं किसानों को माना जायागा जिन्होंने अपना KYC करवा रखा है यहां गोर करने वाली बात ये भी है कि नेरूल के मुताबिक EKYC के साथ किसानों की जमीनों का भो सत्यापन और अधार लिंकिंग का काम भी पूरा होना चाहिए वरना ऐसे किसान PM किसान समान निधी योजना का लाव उठाने से चूक जाएंगे इस खव अंबस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ सबस्क्राइब के अ